इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ऐसे सेक्टर की और उससे जुड़े तीन Mutual Funds की जिन्होंने इस साल 2022 में सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया है। तो यहाँ पर जिस म्यूचुअल फंड के सेक्टर की हम बात करने वाले हैं उसका नाम है thematic mutual funds या फिर sectoral mutual funds. आपकी जानकारी के लिए बताता चलूं कि थीमेटिक या sectoral mutual fund एक ऐसे Mutual Funds होते हैं जो किसी फिक्स्ड थीम में ही इन्वेस्ट करते हैं, जैसे कि आईटी, पावर, ऑटो, एनर्जी जैसे सेक्टर्स में। रिटर्न के मामले में बात किया जाए तो थीमेटिक फंड इस साल 2022 का सबसे बेहतरीन रिटर्न देने वाला सेक्टर माना गया है। सबसे बड़ी बात यह है कि पूरे म्यूचुअल फंड स्पेस में जितने भी थीमेटिक फंड्स हैं उसमें सबसे ज्यादा फंड का इनफ्लो आया है, यानी जो भी थीमेटिक फंड्स का एयूएम यानी एसेट अंडर मैनेजमेंट है वह 18% बढ़ चुका है जनवरी से लेकर के नवंबर 2022 के बीच में। यानी इससे सीधा-सीधा यह पता चल रहा है कि पब्लिक अपना पैसा काफी अधिक thematic mutual funds में लगा रही है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि म्यूचुअल फंड की सारी कैटेगरी में थीमेटिक फंड ही ऐसे फंड है जो कि रिटर्न देने में टॉपर्स रहे हैं। अब आइए बात करते हैं उन तीन Mutual Funds की जिनके रिटर्न 2022 में सबसे अधिक रहे हैं। दोस्तों यहाँ पर आगे बढ़ने से आपको बताना चाहूंगा कि ये कोई निवेश की राय नहीं है, तो अगर आपको इन Mutual Funds में इन्वेस्ट करना है तो पहले आप अपना रिसर्च जरूर करें और हाँ, ऑफर डॉक्यूमेंट्स को ध्यान से पढ़ें। तो सबसे पहला म्यूचुअल फंड है एसबीआई पीएसयू फंड। तो ये जो म्यूचुअल फंड है वह पीएसयू स्टॉक्स में ही इन्वेस्ट करता है, यानी पब्लिक सेक्टर यूनिट के स्टॉक में इन्वेस्ट करता है जो गवर्नमेंट से रिलेटेड कंपनीज रहती हैं। बात करें रिटर्न्स की तो आप यहाँ पर इस टेबल को देख सकते हैं। हमने यहाँ पर एसबीआई के पीएसयू फंड को लिया है और उसके कंपैरिजन में बीएसई 100 इंडेक्स यानी एक तरह से इसे आप सेंसेक्स मान सकते हैं, सेंसेक्स की टॉप 100 कंपनीज का कंपैरिजन किया है इस फंड के परफॉर्मेंस से। तो आप देख सकते हैं कि जहां पर पिछले 6 महीने में बीएसई 100 इंडेक्स ने 19.64% के रिटर्न दिए हैं, वहीं पर एसबीआई पीएसयू फंड ने 32.57% के रिटर्न दिए हैं। एक साल की बात करें तो आप देख सकते हैं कि बीएसई 100 इंडेक्स ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिया है, यानी लगभग उसके 7.5% के आसपास के रिटर्न हैं, पर एसबीआई पीएसयू फंड ने 28.28% के रिटर्न्स दिए हैं। वहीं तीन साल के रिटर्न की बात करें तो बीएसई 100 ने 16.96% के रिटर्न दिए हैं, वहीं पर एसबीआई पीएसयू फंड ने 17.04% के रिटर्न दिए हैं। तो कुल मिलाकर के आप देख सकते हैं एसबीआई पीएसयू फंड की पिछले एक साल की परफॉर्मेंस बहुत ही धमाकेदार रही है। अब आइए बात करेंगे कि एसबीआई पीएसयू फंड आखिर इन्वेस्ट किसमें करता है। तो आप देख सकते हैं इस टेबल में कि एसबीआई पीएसयू फंड का investment mainly large cap companies में ही होता है। आप देख सकते हैं इसका 27.55 जायंट और लार्ज में 37.98%, यानी कुल मिला के लार्ज कैप कंपनीज और बाकी लगभग 23.5% मिड कैप कंपनीज में होता है। बाकी स्मॉल कैप में लगभग 10.5-11% का इन्वेस्टमेंट है। अब अगर स्टॉक्स की बात करें, मेन मेन स्टॉक्स, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर सारे पब्लिक सेक्टर वाले स्टॉक्स हैं, जैसे SBI, NTPC, Mazagon Dock, Indian Bank, Bank of Baroda, Bharat Electronics से करते करते Punjab National Bank, ONGC, RITES, Indian Oil, Hindustan Copper, GAIL India और चेन्नई पेट्रोलियम। तो कुल मिलाकर के इसका portfolio large cap oriented portfolio है, जिसमें कि मैक्सिमम सरकारी स्टॉक्स हैं और इस एसबीआई पीएसयू फंड ने बहुत ही शानदार रिटर्न दिया है। अब चलिए अगले फंड की बात करें जिसका नाम है ABSL PSU equity fund. आपने देखा ये भी एक दूसरा फंड है जो कि पीएसयू स्टॉक्स में इन्वेस्ट करता है। अब रिटर्न्स की बात करेंगे तो जहां पर बीएसई 100 इंडेक्स ने 19.64% के रिटर्न दिए हैं पिछले छह महीने में, वहीं पर आदित्य बिरला पीएसयू फंड ने 31.6% के रिटर्न दिए हैं। एक साल के रिटर्न्स की बात करें तो बीएसई 100 इंडेक्स ने 7.63%, वहीं बिरला पीएसयू फंड ने 28.56% के रिटर्न दिए हैं। ये फंड नया है और इसके पिछले तीन साल के रिकॉर्ड अवेलेबल नहीं है, लेकिन रिटर्न के मामले में आप देख सकते हैं कि इसने सभी फंड्स को पीछे छोड़ दिया है। अब आइए पोर्टफोलियो की बात करें तो पोर्टफोलियो में देख सकते हैं कि इस फंड में भी अधिकतर लार्ज कैप ओरिएंटेड स्टॉक्स ही हैं और मिड कैप में लगभग 22% और स्मॉल कैप में लगभग सवा छह परसेंट का इन्वेस्टमेंट है। कंपनीज की बात करें तो आप देख सकते हैं काफी कुछ वैसे ही कंपनीज हैं जैसे हमने एसबीआई पीएसयू फंड में देखी थी, यानी State Bank of India, NTPC, Bank of Baroda, Coal India, Power Grid करते हुए Bank of India, GAIL, NMDC, Canara Bank, Bharat Electronics, NLC India, BEML और मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स। तो कुल मिलाकर के इन दोनों फंड्स का पोर्टफोलियो काफी सिमिलर है, बस थोड़ा ऊपर नीचे है। अब आइए जानते हैं नंबर वन म्यूचुअल फंड की जिसने इस साल में सबसे अधिक रिटर्न दिया है। तो उस म्यूचुअल फंड का नाम है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर फंड। ये एक ऐसा फंड है जो मेनली इंफ्रा स्टॉक्स में ही निवेश करता है। रिटर्न्स की बात करेंगे तो आप देख सकते हैं कि पिछले छह महीने में जहां पर एक और बीएसई 100 ने 19.64% के रिटर्न दिए हैं, वहीं पर आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल इंफ्रा फंड ने 30.58% के रिटर्न दिए हैं। एक साल की बात करेंगे तो आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल ने 30.8% के रिटर्न दिए हैं और पिछले तीन साल की बात करेंगे तो आप देख सकते हैं कि 28.52% के मैसिव रिटर्न्स दिए हैं। तो कुल मिलाकर के आप इसका रिटर्न देख सकते हैं कि पिछले एक डेढ़ सालों में इसका रिटर्न बहुत ही शानदार रहा है। अब आइए आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर फंड के पोर्टफोलियो की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं कि इस म्यूचुअल फंड में जितने भी स्टॉक्स हैं वह लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप में बराबर ढंग से बटे हुए हैं। तभी आप देखिए इस फंड का इन्वेस्टमेंट स्टाइल को यहाँ पर ब्लेंड बताया गया है और मेनली यह लार्ज कैप ओरिएंटेड फंड है क्योंकि आप देख सकते हैं कि लार्ज कैप में लगभग 60% से ऊपर के स्टॉक्स हैं। स्टॉक्स की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि NTPC, L&T, Bharti Airtel, ONGC, HDFC Bank, HDFC, Kalpataru Power से होते हुए LIC Housing Finance, Sundaram Finance, Indian Oil, JM Financial, Tata Steel, Chennai Petroleum और बिरला कॉर्पोरेशन। तो ये वो स्टॉक्स हैं जिसमें आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर फंड का इन्वेस्टमेंट है और ये है इस साल का बेहतरीन रिटर्न देने वाला म्यूचुअल फंड। अब आप ये चार्ट को देखिए, ये पिछले एक साल का चार्ट है जो कि जनवरी 2022 से दिसंबर 2022 का है और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो ब्लू लाइन है, आप देखिए यहाँ पे जो ब्लू लाइन सबसे ऊपर वाली है ये आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर फंड की है और आप देख सकते हैं कि पिछले एक साल में इसने सबसे अधिक परफॉर्म किया है तो इसका ग्राफ सबसे ज्यादा ऊपर है। उसके बाद आप सेकंड नंबर का देख सकते हैं कि S and P BSE PSU index, यानी ये पीएसयू इंडेक्स है। अभी बीते एक साल में पीएसयू सेक्टर ने काफी बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया है। आप कोई भी पीएसयू स्टॉक्स उठा के देख लीजिए, चाहे तो पीएसयू बैंक्स हो, चाहे तो रेलवे से रिलेटेड स्टॉक्स हो, चाहे तो डिफेंस से रिलेटेड स्टॉक हो, तो कुल मिलाकर के पीएसयू सेक्टर ने काफी बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया है, जिसका रिटर्न्स आपको इन ग्राफ से सीधा सीधा देखने को मिल जाएगा। और वहीं पर आप देख सकते हैं जो लाइन सबसे नीचे है पीली वाली, ये है बीएसई 100 की यानी सेंसेक्स की। तो कुल मिलाकर के सेंसेक्स के टॉप 100 कंपनीज का रिटर्न सबसे खराब रहा है पिछले एक सालों में, जो इस चार्ट से आपको पता ही चलता है। अब आइए बात करेंगे कि हमें आगे इन Mutual Funds में क्या करना चाहिए। तो देखिए, जहां तक पीएसयू सेक्टर की बात है उसमें रैली तो ऑलरेडी बहुत बढ़िया हो चुकी है, लेकिन मार्केट करेक्शन होने पर उसमें थोड़ा पोजीशन बनाया जा सकता है, क्योंकि ये सेक्टर ऐसा है कि जिसमें काफी सारे स्टॉक्स में अभी पूरी तरह से रैली होना बाकी है। इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर की बात करूं तो ऐसे थीमेटिक फंड्स जो इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में इन्वेस्ट करते हैं वह थोड़े रिस्की होते हैं और इनमें अगर आपको निवेश करना है तो फिर ध्यान से करें। सबसे बड़ी बात यह है कि आपने जो भी परफॉर्मेंस देखी इन सब Mutual Funds की वह पिछले एक डेढ़ साल की है और ऐसी कोई गारंटी नहीं है कि यही रिटर्न्स आने वाले फ्यूचर में रिपीट ही होंगे। थीमेटिक फंड्स के बारे में ओवरऑल बात की जाए तो नए निवेशकों को इसमें निवेश करने से बचना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा रिस्की होते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आप इस स्ट्रेटजी से निवेश करते हैं कि आपको थीमेटिक फंड्स में लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना है तो फिर आप गलत हैं, क्योंकि थीमेटिक फंड्स अक्सर साइक्लिक होते हैं, यानी उनका साइकिल हो सकता है एक दो साल तक चले, फिर आने वाले चार पांच सालों तक ना चले। तो इस हिसाब से देखा जाए तो थीमेटिक फंड में एग्जिट स्ट्रेटजी बहुत इंपॉर्टेंट रखती है, यानी अगर आपने किसी भी थीमेटिक फंड में इन्वेस्ट कर दिया तो लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट ना करें और जैसे ही आपको लगता है कि इस थीमेटिक फंड की साइकिल एंड हो रही है तो फटाफट आपको उसमें से एग्जिट लेना होगा, नहीं तो आपको काफी बड़ा लॉस हो सकता है। अगर आप एक नए इन्वेस्टर हैं तो फिर मैं तो ये कहूंगा कि आप थीमेटिक फंड्स में इन्वेस्ट ना करें, बल्कि लार्ज कैप, फ्लेक्सी कैप या फिर मल्टी कैप फंड्स में इन्वेस्ट करें। दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं कि ये मल्टी कैप फंड्स क्या होते हैं, कहां इन्वेस्ट करते हैं और ऐसा कौन सा फंड है जो लगातार कंसिस्टेंट रिटर्न दे रहा है, तो उसके लिए देखिए यह वीडियो।